आज दुनिया दिनों दिन डिजिटल होती जा रही है। आजकल शॉपिंग से लेकर बैंकिंग तक सभी चीजें डिजिटल रूप में हो रही है और इन सब में डिजिटल करेंसी का काफी योगदान है। डिजिटल करेंसी क्या है? डिजिटल करेंसी एक ऐसी करेंसी है जिसे केवल डिजिटल रूप से एक्सेस किया जा सकता है। आसान शब्दों में कहें तो डिजिटल करेंसी मुद्रा का एक इलेक्ट्रॉनिक रूप है। यह एक ऐसी करेंसी है जो केवल डिजिटल या इलेक्ट्रॉनिक रूप में मौजूद होती है। इसे डिजिटल मनी, इलेक्ट्रॉनिक मनी और इलेक्ट्रॉनिक करेंसी भी कहा जाता है। डिजिटल करेंसी एक नॉन टेंजिबल करेंसी है जिसका उपयोग फिजिकल करेंसी की तरह भुगतान के लिए किया जा सकता है। यह फिजिकल करेंसी पर आधारित नहीं होती, बल्कि यह फिजिकल करेंसी का एक वैकल्पिक रूप है। डिजिटल करेंसी एक इलेक्ट्रॉनिक करेंसी है जिसका कोई फिजिकल रूप नहीं होता, इसलिए इसमें भुगतान करना आसान और सस्ता है। इसके द्वारा आप दूर स्थित व्यक्ति तक को बड़े ही कम समय में आसानी से भुगतान कर सकते हैं। फिजिकल करेंसीज जैसे कि बैंकनोट और सिक्के एक टेंजिबल करेंसी है, इनके पास निश्चित भौतिक गुण और विशेषताएं होती हैं, जबकि डिजिटल करेंसी की कोई भौतिक गुण और विशेषताएं नहीं होती। इनका कोई फिजिकल वजूद नहीं होता। ये केवल डिजिटल रूप में उपलब्ध होते हैं। डिजिटल करेंसी से जुड़े लेन देन कंप्यूटर या इंटरनेट से जुड़े इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट का उपयोग करके किए जाते हैं, जबकि फिजिकल करेंसीज जैसे कि बैंकनोट और सिक्के से जुड़े लेन देन तभी संभव होते हैं जब उनके धारकों के पास इन मुद्राओं का भौतिक अधिकार होता है। मतलब कि बैंकनोट और सिक्के से जुड़े लेन देन तभी संभव होता है जब उनके पास ये बैंकनोट और सिक्के फिजिकल रूप में मौजूद हो। डिजिटल करेंसीज की उपयोगिता फिजिकल करेंसीज के समान होती है। उनका उपयोग सामान खरीदने और सेवाओं के भुगतान करने के लिए किया जा सकता है। हालांकि इनका उपयोग कुछ ऑनलाइन नेटवर्क तक सीमित हो सकता है, उदाहरण के लिए गेमिंग साइट्स और गैम्बलिंग पोर्टल्स। डिजिटल करेंसी द्वारा तत्काल लेन देन किया जा सकता है, चाहे दोनों पार्टीज अलग अलग लोकेशन में ही क्यों न हो। डिजिटल करेंसी में ट्रांजैक्शन की कोई सीमा नहीं है, आप जितनी बार चाहे उतनी बार ट्रांजैक्शन कर सकते हैं।
डिजिटल करेंसी के इस्तेमाल से आप अपने पास पैसे रखने के झंझट को पूरी तरह से खत्म कर सकते हैं। आमतौर पर कुछ डिजिटल करेंसी ऐसी होती है जिसे गवर्नमेंट द्वारा इशू नहीं किया जाता और इसी कारण इन्हें लीगल टेंडर नहीं माना जाता। डिजिटल करेंसी या तो सेंट्रलाइज्ड होती है या फिर डिसेंट्रलाइज्ड वर्टिकल बार। यदि डिजिटल करेंसी सेंट्रलाइज्ड होती है तो यह सेंट्रल बैंक के कंट्रोल में होता है और यदि यह डिसेंट्रलाइज्ड होती है तो यह पूरे नेटवर्क में डिस्ट्रीब्यूटेड होती है। इन पर किसी एक का कंट्रोल नहीं होता। डिजिटल करेंसी एक ऐसी मुद्रा है जिसे डिजिटल कंप्यूटर सिस्टम या इलेक्ट्रॉनिक वॉलेट पर रखा जाता है और इंटरनेट की सहायता से इस्तेमाल किया जाता है। सभी क्रिप्टोकरेंसी डिजिटल करेंसी है, लेकिन सभी डिजिटल करेंसी क्रिप्टोकरेंसी नहीं है। बिटकॉइन, एथेरियम और हजारों अन्य क्रिप्टोकरेंसी जो कि डिजिटल करेंसी का ही एक रूप है, ने वैश्विक सेंट्रल बैंक को यह शोध करने के लिए प्रेरित किया है कि नेशनल डिजिटल करेंसीज कैसे काम कर सकती हैं।